नमस्कार, BCN news की प्रदेश की खबरों में मैं दिशा आपका स्वागत करती हूँ। आइए एक नजर डालते हैं खबरों की ओर। BCN news बेवक अंदाज, बेखौफ जुबान, निडर खोजी पत्रकारिता के लिए वचनबद्ध, सच कहेंगे डंके की चोट पर। देखिए पूरी रिपोर्ट।
कन्नौद के पास कुस्मानिया सच दिखाएंगे डंके की चोट में। कन्नौद के कुस्मानिया में वन विभाग की टीम के द्वारा छापामार कार्रवाई, सागवान की लकड़ी बड़ी मात्रा से जब्त की गई है। आरोपी महेंद्र परमार पिता बाबूलाल परमार के खेत में यह लकड़ी जब्त की गई है। एसडीओ कैलाश वर्मा आरोपी महेंद्र परमार अपने आप को विधायक का प्रतिनिधि बताता है। वन विभाग की टीम द्वारा लकड़ी को ट्रैक्टर में भरवाकर कन्नौद डिपो पर लाकर खाली करवाया गया है। BCN news के लिए देवास से कैमरामैन दीपक बैरागी के साथ अरुण उइके की रिपोर्ट।
मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि देवास जिले के विकास कार्यों में कोई कसर नहीं छोड़ी जाएगी। इसके लिए पूरी कार्य योजना बनाई गई है। नए उद्योग जिले में खोले जाएंगे। यहाँ लगभग 2165 करोड़ रुपए की राशि आगामी 5 वर्षों में उद्योग की स्थापना में व्यय की जाएगी। इससे 30,000 युवाओं को रोजगार के अवसर मिलेंगे। स्थानीय उद्योग को बढ़ावा दिया जाएगा।
मुख्यमंत्री चौहान ने बुधवार को देवास में विकास कार्यों का लोकार्पण एवं भूमि पूजन किया। कार्यक्रम का शुभारंभ मुख्यमंत्री चौहान ने कन्या पूजन से किया तथा दिव्यांग बालिका अंजलि सिंह की सराहना करते हुए उसे गायिका बनने का आशीर्वाद भी दिया। मुख्यमंत्री चौहान ने कहा कि स्व सहायता समूह की महिलाओं को आर्थिक रूप से सशक्त बनाने के लिए उन्हें स्वरोजगार से जोड़ा जाएगा। उन्हें समर्थन मूल्य पर गेहूं खरीदी का अवसर दिया जाएगा। प्रदेश की महिलाओं ने corona काल में 2 करोड़ मास्क और साबुन एवं पीपीई किट बनाए। स्व सहायता समूह की महिलाओं को स्कूली बच्चों के गणवेश बनाने का अवसर दिया जा रहा है। आंगनवाड़ी केंद्रों का पोषण आहार बनाने के लिए जो कारखाने स्थापित किए जाएंगे उनका संचालन स्व सहायता समूह की महिला ही करेंगी। मुख्यमंत्री चौहान ने कहा कि देवास के विकास के लिए क्लस्टर विकसित किया जाएगा। यहाँ 290 करोड़ रुपए की लागत से पश्चिमी क्षेत्र में सुपर कॉरिडोर बनाया जाएगा तथा 240 करोड़ रुपए की लागत से एबी रोड का कायाकल्प किया जाएगा। देवास का स्वरूप सिंगापुर जैसा हो जाएगा। मुख्यमंत्री चौहान ने कहा कि देवास में अंतर्राज्यीय बस स्टैंड विकसित किया जाएगा। मीठा तालाब का सौंदर्यीकरण, माता की टेकरी का विकास और शंकरगढ़ पहाड़ी क्षेत्र को विकसित किया जाएगा। इससे एडवेंचर एवं पर्यटन को बढ़ावा मिलेगा। ऐसा प्रयास किया जाएगा कि यहाँ पर फिल्मों की शूटिंग शुरू हो सके। यहाँ 10 करोड़ रुपए की लागत से पार्क एवं खेल स्टेडियम भी बनाया जाएगा। मुख्यमंत्री चौहान ने कहा कि जल जीवन मिशन के तहत देवास शहर के हर घर में 3 महीने के अंदर नलों के माध्यम से नर्मदा का जल दिया जाएगा। जिले की सभी ग्राम पंचायतों का मास्टर प्लान बनेगा।
मुख्यमंत्री चौहान ने ये भी कहा कि हिस्ट्री शीटर, बदमाशों एवं अपराधियों के विरुद्ध कड़ी कार्रवाई की जाएगी। महिलाओं से अभद्रता करने वालों को नहीं छोड़ा जाएगा। चिटफंड कंपनियों की संपत्ति जब्त कर पीड़ितों को राशि लौटाई जाएगी। कार्यक्रम में उद्योग मंत्री राजवर्धन सिंह, दत्तीगांव सांसद महेंद्र सिंह सलोकी, जिला पंचायत अध्यक्ष नरेंद्र सिंह राजपूत, विधायक गायत्री राजे पवार, आशीष शर्मा, मनोज चौधरी, पहाड़ सिंह कन्नौज, पूर्व मंत्री दीपक जोशी, विक्रम सिंह पवार, राजीव खंडेलवाल, सुभाष शर्मा आदि उपस्थित थे। BCN news के लिए देवास से संवाददाता अरुण उइके की रिपोर्ट।
मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान अपनी सभा को संबोधित कर रहे थे, तभी एक किसान जिसका नाम अनूप सिंह हाड़ा बताया जा रहा है, इसने अपने ऊपर केरोसिन डालकर जान देने की कोशिश की। अनूप सिंह हाड़ा का यह कहना है कि आष्टा एसडीपी ने उसका ट्रैक्टर जब्त कर लिया है और यह बहुत परेशान है। अनूप सिंह हाड़ा ग्राम कुमारिया पिपलरावा थाना अंतर्गत आता है। अनूप सिंह हाड़ा को सभा से बाहर ले जाकर जिला अस्पताल पहुंचाया गया, जहां उसका इलाज चल रहा है। आश्चर्य की बात यह है कि इतनी बड़ी सभा में केरोसिन लेकर कैसे गया अनूप सिंह हाड़ा। BCN news के लिए देवास से अरुण उइके की रिपोर्ट। अनूपपुर जिले के आदिवासी बाहुल्य क्षेत्र पुष्पराजगढ़ के ग्राम बेनीबारी में शासकीय हायर सेकेंडरी विद्यालय के खेल मैदान में 26 जनवरी के पर्व पर 3 दिवसीय भव्य एवं ऐतिहासिक मेले का आयोजन हुआ। बताया जा रहा है कि इस मेले का आयोजन लगातार पूर्व के लगभग 50 वर्षों से होता चला आ रहा है। इस ऐतिहासिक मेले में पुष्पराजगढ़ क्षेत्र के कई गाँवों के दर्शनार्थी मेले का लुत्फ उठाने पहुंचते हैं, तो वहीं यहाँ स्थापित कई प्रकार के झूले, मिकी माउस एवं तरह तरह के मनोरंजन के केंद्र तथा रोजमर्रा के जीवन में प्रयोग में आने वाली वस्तुएं के सभी दुकानें स्थापित रहते हैं, जिनके संचालक व्यापारी आसपास के जिले शहडोल, अनूपपुर, मंडला, डिडोरी एवं आसपास के क्षेत्र के उपस्थित रहते हैं। तो वहीं इस मेले का आनंद लेने के लिए बूढ़े, बच्चे, महिलाएं भारी संख्या में दूर दूर से पहुंचते हैं।
इस भव्य एवं ऐतिहासिक मेले के आयोजन के लिए पुष्पराजगढ़ क्षेत्र के प्रशासन को आवश्यक व्यवस्था करने की आवश्यकता है, ताकि यहां रुकने वाले दर्शनार्थियों, व्यापारियों को टेम्परेरी टॉयलेट की व्यवस्था हो, पुलिस व्यवस्था हो, ताकि किसी प्रकार की यहां अव्यवस्था न फैल पाए। बताया गया कि बेनीबारी का यह 3 दिवसीय मेला आयोजित होकर ग्राम दमेहाड़ी, लीलाटोला, करपा में भी एक दिवसीय आयोजित होता है। BCN news के लिए अनूपपुर जिले से भूपेंद्र पटेल की रिपोर्ट।
BCN news की प्रदेश की खबरों में फिलहाल इतना ही। ऐसी अन्य और खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए BCN news. नमस्कार।